Good morning students, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल maruti mathematics में। तो चलिए आज के हम जो है current affairs के क्वेश्चंस करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन क्या है, नेपाल के प्रसिद्ध पशुपतिनाथ मंदिर में स्वच्छता केंद्र का निर्माण कराने के लिए भारत ने कितने करोड़ रुपए देने की घोषणा की है? तो नेपाल में जो प्रसिद्ध मंदिर है पशुपतिनाथ मंदिर, उसमें जो है स्वच्छता केंद्र का निर्माण करवाने के लिए जो भारत सरकार है उसने कितने करोड़ रुपए देने की जो है घोषणा की है? तो हमारे ऑप्शंस हैं दो दशमलव तैंतीस करोड़ रुपए, चार दशमलव तैंतीस करोड़ रुपए, छः दशमलव तैंतीस करोड़ रुपए या फिर आठ दशमलव तैंतीस करोड़ रुपए। तो हमारा आंसर क्या होगा, दो दशमलव तैंतीस करोड़ रुपए। तो नेपाल के प्रसिद्ध पशुपतिनाथ मंदिर में <clears throat> स्वच्छता केंद्र का निर्माण कराने के लिए भारत ने दो दशमलव तैंतीस करोड़ रुपए की देने की जो है घोषणा की है। इस परियोजना का निर्माण नेपाल भारत मैत्री विकास साझेदारी के तहत किया जाएगा। तो इस प्रयो-, इस, इस परियोजना का जो निर्माण है वो नेपाल भारत मैत्री विकास साझेदारी के तहत जो है किया जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, नीट पीजी में सामान्य वर्ग की सीटें काटकर ईडब्ल्यूएस को देने के मामले में किस हाई कोर्ट ने पीजी की पहली काउंसलिंग को रद्द कर दिया है? जो नीट का पेपर होता है पोस्ट ग्रेजुएट का, उसमें जो है सामान्य वर्ग की सीटें जो काटकर ईडब्ल्यूएस, ईडब्ल्यूएस की अपने सीटें देखी होगी, जैसे आपके बैंक में पे-, बैंक पे पेपर में भी होता है, जनरल सीटें होती है, एससी कोटा होता है और एक डी ईडब्ल्यूएस का भी होता है, आपने शायद देखा होगा। तो उसकी जो है अभी हाई कोर्ट ने जो है पीजी की पहली काउंसलिंग को जो है रद्द कर दिया है। तो इसके हमारे ऑप्शंस क्या हैं, Delhi high court, Kerala high court, Rajasthan high court या फिर गुजरात हाई कोर्ट। तो इसका आंसर क्या है, राजस्थान हाई कोर्ट। तो राजस्थान हाई कोर्ट ने हाल ही में मेडिकल कॉलेजों में नीट पीजी में सामान्य वर्ग की सीटें काटकर ईडब्ल्यूएस को देने के मामले में पीजी की पहली काउंसलिंग को रद्द कर दी है। जो मेडिकल कॉलेज में जो नीट पीजी में सामान्य वर्ग की सीटें थी ना, उसको जो काट कर जो है ईडब्ल्यूएस को जो ईडब्ल्यूएस को जो है सीटें प्रोवाइड की जा रही थी, तो इसलिए जो है पीजी के पहली काउंसलिंग को जो है रद्द कर दिया गया है। अब काउंसलिंग ईडब्ल्यूएस की आवंटित इक्यावन सीटों पर होगी। जो अभी ईडब्ल्यूएस की इक्यावन सीटें बाकी हैं उस पर जो है अभी काउंसलिंग होगी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने दावों का जल्दी निपटारा करने के उद्देश्य से मल्टी लोकेशन क्लेम सेटलमेंट सुविधा शुरू की है? तो हमारे ऑप्शंस है बीसीसीआई, कर्मचारी भविष्य निधि संगठन या फिर भारतीय संघ स्टेट बैंक या फिर हाई कोर्ट। तो हमारा आंसर क्या है? कर्मचारी भविष्य निधि संगठन। तो कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी कि ईपीएफओ, जो आपका बैंक का एग्ज़ाम भी होता है ईपीएफओ, तो ये बेसिकली आपकी एक बेसिकली पेंशन से रिलेटेड होता है। तो इसने हाल ही में दावों का जल्दी निपटारा करने के उद्देश्य से मल्टी लोकेशन क्लेम सेटलमेंट सुविधा शुरू की है, जिसके तहत ईपीएफओ के किसी भी क्षेत्रीय कार्यकाल कार्यालय से किसी भी तरह के दावों का निपटारा किया जा सकेगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, 17 जून को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो 17 जून को वर्ल्ड में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो हमारे ऑप्शन हैं विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस, विश्व टीबी रोकथाम दिवस, विश्व एड्स रोकथाम दिवस या फिर विश्व वायरस रोकथाम दिवस। तो हमारा आंसर क्या है? विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस। तो 17 जून को विश्व भर में विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस यानी world day to combat desertification and drought मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य जो है अंतर्राष्ट्रीय सहयोग से बंजर और सूखे के प्रभाव का मुकाबला करने के लिए लोगों में जागरूकता फैलाना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, बिहार विधान परिषद की 9 सीटों पर कब चुनाव का कार्यक्रम घोषित किया जाएगा? तो बिहार की जो विधान परिषद की जो 9 सीटें हैं तो उस पर जो है चुनाव का कार्यक्रम कब घोषित किया जाना है? तो हमारे ऑप्शंस हैं 6 जुलाई, 6 अगस्त, 6 सितंबर या फिर 6 अक्टूबर। तो हमारा आंसर क्या है? 6 जुलाई। तो बिहार विधानसभा की 9 सीटों पर 6 जुलाई का चुनाव का कार्यक्रम घोषित किया गया है, जिसके लिए 18 जून 2020 को नोटिफिकेशन जारी की जाएगी और चुनाव के लिए नामांकन की आखिरी दिन, नामांकन का जो आखिरी दिन होगा वो 25 जून निर्धारित किया गया है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, फीफा के द्वारा जून के लिए जारी वर्ल्ड रैंकिंग में भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम कौन से स्थान पर रही है? तो जो फीफा ने अभी जून की जो वर्ल्ड रैंकिंग लिस्ट जारी की है उसमें जो भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम है वो कौन से स्थान पर रही है? तो हमारे ऑप्शंस हैं साठ, एक सौ आठ, एक सौ चौवंजा या फिर दो सौ इक्यावन। तो इसका आंसर क्या है? तो इसका आंसर है एक सौ आठ। तो विश्व फुटबॉल की नियामक संस्था फीफा के द्वारा जून के लिए जारी वर्ल्ड रैंकिंग में भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम एक सौ आठवें स्थान पर रही है। भारतीय टीम के ग्यारह सौ सतासी अंक हैं। इस रैंकिंग में फ्रांस पहले, ब्राज़ील दूसरे और उरुग्वे तीसरे स्थान पर है। तो इसको भी आपने याद रखना है कि जो भारतीय टीम है वो तो एक सौ आठवें स्थान पर और पहले स्थान पर कौन है? फ्रांस, और दूसरे पे ब्राज़ील और तीसरे पे उरुग्वे है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि कोरोना वायरस के बीच क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया सीए के चीफ एग्जीक्यूटिव सीईओ डैश ने पद से इस्तीफा दे दिया है। तो हमारे ऑप्शंस हैं Andrew Symonds, Kevin Roberts, Michael Clarke या फिर जेम्स कैमरून। तो हमारा आंसर क्या है? केविन रॉबर्ट्स। तो कोरोना वायरस के बीच क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया सीए के chief executive CEO Kevin Roberts ने पद से इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने अपने कार्यकाल में आर्थिक तंगी के कारण 80% कर्मचारियों को काम से निकाल दिया था। तो जो उनका को जो कार्यकाल था उसने जो है उनमें उसमें जो है उन्होंने आर्थिक तंगी के कारण, क्योंकि अभी कोरोना वायरस के चलते हुए कोई काम चल नहीं रहा था, इसलिए जो उन्होंने 80% जो कर्मचारी थे उनको जो है नौकरी से निकाल दिया था। तो इसकी वजह से उन्होंने अपने पद से भी अब इस्तीफा दे दिया है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है सी आई ई आई की रिपोर्ट के मुताबिक कितनी भारतीय कंपनियों ने अमेरिका में 22 बिलियन डॉलर्स का निवेश निवेश कर रखा है? तो भारत की कितनी कंपनियां हैं जिन्होंने अमेरिका में जो है 22 बिलियन डॉलर का निवेश किया हुआ है? तो हमारे ऑप्शन हैं पचवंजा कंपनियां, एक सौ तीन कंपनियां, एक सौ पचवंजा कंपनियां या फिर दो सौ तरतालीस कंपनियां। तो आपका आंसर क्या है? एक सौ पचवंजा कंपनियां। तो कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री यानी सी आई ई आई की रिपोर्ट के मुताबिक एक सौ पचवंजा भारतीय कंपनियों ने अमेरिका में 22 बिलियन डॉलर का निवेश कर रखा है। ये सभी एक सौ पचवंजा भारतीय कंपनियां वॉशिंगटन डीसी और प्यूर्टो रिको समेत अमेरिका के सभी 50 राज्यों में कारोबार कर रहे हैं। तो ये कंपनियां जो हैं वॉशिंगटन डीसी और प्यूर्टो रिको के समेत जो है अमेरिका के सभी 50 राज्यों में जो है इनका कारोबार अभी चल रहा है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस देश ने हाल ही में कोरोना वायरस में इस्तेमाल की जाने दो एंटी मलेरिया दवा के इमरजेंसी यूज़ को वापस ले लिया है? तो हमारे ऑप्शंस हैं चीन, जापान, ऑस्ट्रेलिया या फिर अमेरिका। तो हमारा आंसर क्या है? अमेरिका। तो अमेरिका ने जो है हाल ही में कोरोना वायरस में इस्तेमाल की जे, की जाने वाली जो दो एंटी मलेरिया दवा की इमरजेंसी यूज़ को जो है वापस ले लिया है, जिसके बाद अमेरिकी सरकार द्वारा कोरोना का इलाज करने के दावों पर भी पानी फेर गया है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार ने इनमें से किस देश में कोविड नाइन्टीन महामारी से निपटने के विभिन्न पहलुओं से संबंधित चार पेशेवर पाठ्यक्रम शुरू करने की घोषणा की है? तो भारत सरकार ने जो है कौन से देश में जो है कोविड नाइन्टीन यानी कि कोरोना वायरस महामारी से निपटारा करने के लिए जो है विभिन्न पह, पहलुओं से संबंधित जो है चार पेशेवर पाठ्यक्रम जो है शुरू करने की घोषणा की है, तो वो कौन सा देश है? तो हमारे ऑप्शंस है नेपाल, बांग्लादेश, चीन या फिर भूटान। तो हमारा आंसर क्या है? बांग्लादेश। तो भारत सरकार ने बांग्लादेश में कोविड नाइन्टीन महामारी से निपटने के विभिन्न पहलुओं से संबंधित चार पेशेवर पाठ्यक्रम शुरू करने की घोषणा की है। अठारह जून से जो है अठारह जून से छब्बीस जून तक चलने वाले इस पाठ्यक्रम का उद्देश्य बांग्लादेश में महामारी से निपटने की क्षमता बढ़ाना है। तो ये एक जो पाठ्यक्रम है ये अठारह से छब्बीस जून तक चलेगा और इसका मुख्य उद्देश्य यही है कि बांग्लादेश में जो महामारी है उसका निपटारा करने के लिए क्षमता बढ़ाना है। ठीक है, तो ये थे हमारे आज के सतारह जून के current affairs के क्वेश्चंस। तो इनको ध्यान से पढ़िए और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और अगर चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और आगे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलिए मिलते हैं हमारे अगली वीडियो के साथ। Thank you.